नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal vastu Consultant। मैंने आपको पिछली वीडियो में आपको Basement के बारे में बताया था और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ग्राउंड फ्लोर के बारे में। आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं तो vastu शास्त्र के अनुसार आपको अपनी फैक्ट्री का SETUP किस प्रकार से करना चाहिए, मेरी इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। आज मैं आपको फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर के बारे में बताना चाहूँगा कि vastu शास्त्र के अनुसार आपको अपना फर्स्ट फ्लोर में और सेकंड फ्लोर में SETUP किस प्रकार से करना चाहिए। आपकी अपनी जो फैक्ट्री है west facing है, इसमें आपके अपनी जो लिफ्ट और स्टेयर्स बनी हुई है वो नॉर्थ जोन में बनी हुई है। फर्स्ट फ्लोर पर आपने कंप्लीट पूरा हॉल बनाना है, तो हॉल के अंदर फर्श की ढलान कैसे होनी चाहिए, सबसे पहले तो जो ध्यान रखना है वो साउथ से नॉर्थ की ओर होनी चाहिए। सारी फर्श की ढलान साउथ से नॉर्थ की ओर होनी चाहिए। और आप इसमें बालकनी निकालते हैं तो वो बालकनी आपकी कंप्लीट निकलनी चाहिए। इस प्रकार से तीनों तरफ आपकी कंप्लीट बालकनी निकलेगी। ध्यान रखना है आपने इस हॉल के अंदर जो खिड़कियां और दरवाजे लगाने हैं, एक दरवाज़ा आपका ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में यहाँ आएगा और ईस्ट में आपकी अपनी खिड़कियां आ जाएंगी। जिस हिसाब से आपको अपनी रिक्वायरमेंट है खिड़कियों की, उस हिसाब से खिड़की लगा सकते हैं। ऐसे ही एक गेट आपका नॉर्थ ईस्ट में आएगा और उसी के साथ में आपकी अपनी खिड़की आएगी। और ऐसे ही एक गेट आपका यहाँ पर डोर यहाँ आएगा और उसी के साथ में आपकी अपनी खिड़की आ जाएंगी। ऐसे ही एक गेट आप नॉर्थ वेस्ट जोन में यहाँ पर भी लगा सकते हैं और उसी के साथ में आपकी अपनी खिड़की आएगी। ध्यान रखना है जो आपका अपना साउथ वेस्ट जोन बनता है, यहाँ पर आपने कोई भी खिड़की या दरवाज़ा नहीं लगाना है। ये खिड़की और दरवाज़ा आपकी फैक्ट्री को अच्छे तरीके से नहीं चलने देगा। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि इस जोन में कम से कम जितने आपकी बनी बिल्डिंग का फ्रंट है उसका बीस परसेंट का एरिया पैक जरूर करें। ऐसा करने से आपके हॉल के अंदर वर्किंग हमेशा अच्छी बनी रहेगी, कभी पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
इस हॉल के अंदर क्या वर्किंग करनी है उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। ध्यान रखना है जितने भी खिड़की और दरवाजे लगाए वो खिड़कियां और दरवाजे आपके बिल्कुल सही होने चाहिए, आराम से खुलने चाहिए, दरवाजे चौखट पर जाकर नहीं बजने चाहिए। इस प्रकार से आपने दरवाजे लगवाने हैं। और जितनी भी खिड़कियां लगाएंगे उन खिड़कियों के अंदर जितना भी ग्लास लगाएंगे सभी ट्रांसपेरेंट होगा। अब ऐसे ही आपने सेकंड फ्लोर बनाना है तो ऐसे ही कंप्लीट आपका सेकंड फ्लोर बन जाएगा। इसी तरीके से आपका सेकंड फ्लोर बनेगा। और उसके बाद जब आप टेरेस बनाते हैं तो टेरेस बनाते समय आपने ध्यान रखना है, क्योंकि आपकी लिफ्ट और स्टेयर्स कहाँ आ रही है, नॉर्थ जोन में आ रही है। ये आपके अपनी नॉर्थ जोन में है। तो इस बात का ध्यान रखते हुए आपको अपने यहाँ पर जो टेरेस पर शेड बनाना है या लेंटर डालना है, वो लेंटर आपका अपना यहाँ पर इस जोन में इतना लेंटर जरूर डलेगा। ये एरिया आपका यानी ईस्ट वाला एरिया ये आपका खाली रहेगा, ओपन रहेगा। क्या रहेगा? ओपन, खाली। ये आपका अपना टेरेस होगा। अब टेरेस पर ये एरिया हमने सारा कवर कर दिया और इसकी छत पर जाने के लिए हमें एक अलग से स्टेयर्स चाहिए, क्योंकि ये स्टेयर्स और लिफ्ट इससे ऊपर नहीं जाएगी, ये यहीं पर आकर ख़त्म हो जाएंगी। अब टेरेस पर जाने के लिए आपने स्टेयर्स कहाँ से बनानी है? एक ओपन स्टेयर्स आप साउथ ईस्ट जोन से यहाँ से बना सकते हैं, जो कि आपका ईस्ट से वेस्ट की ओर ऊपर जाएंगे और ऊपर जाकर आप टेरेस के ऊपर आ जाएंगे। पानी के ओवरहेड टैंक आपने कहाँ लगाने हैं? पानी के ओवरहेड टैंक आप वेस्ट साउथ वेस्ट जोन में, इस जोन में आप पानी के ओवरहेड water tank लगा सकते हैं। एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, जब आप यहाँ पर पानी के ओवरहेड टैंक रखेंगे तो उसमें ध्यान जो रखना है वो है कि पानी ओवरफ्लो होकर छत पर ना बहे, दूसरा पानी की लीकेज ना हो। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है जब आप छत के ऊपर ओवरहेड water tank रखेंगे। अब छत की फर्श की ढलान कैसे होगी? छत की फर्श की ढलान जो सबसे ऊपर की टेरेस है उसकी जो फर्श की ढलान है वो नॉर्थ ईस्ट की ओर, साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर जाएगी। और उसके बाद जो ओपन एरिया है हमारा, नीचे वाली जो टेरेस है उसकी भी साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर ऐसे स्लोप जाएगा। और यहाँ पर आपके अपने रेन वाटर पाइप एक यहाँ आ जाएगी, आपकी एक रेन वाटर पाइप यहाँ आ जाएगी और एक रेन वाटर पाइप आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं। तीन रेन वाटर पाइप्स के द्वारा आपकी छत का सारा पानी नीचे आ जाएगा। आज मैंने आपको बताया है कि फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और टेरेस का SETUP vastushastra के अनुसार किस प्रकार से करना चाहिए।
मेरी इन बातों को आप ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और विचार कीजिएगा। आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर अपने बिल्डिंग का SETUP इस प्रकार से कर सकते हैं। मैं हमेशा ही आपको vastushastra के साथ साथ अपने अनुभव की खास बातें बताता रहता हूँ। अगली वीडियो में मैं आपको अंदर के SETUP के बारे में बताऊंगा कि अंडरगारमेंट्स की factory आप लगाने जा रहे हैं तो उसमें मशीनों का SETUP कैसे होना चाहिए, रॉ मटेरियल कहाँ पर किस दिशा में रखना है, तैयार माल आपने कहाँ रखना है, आपके यहाँ मोल्डिंग मशीन कहाँ लगेगी, किस दिशा में बैठकर आपके अपने लेबर मैनुअल वर्क करेगी, कहाँ आपका अपना कपड़ा रखा जाएगा। ये सारे पॉइंट्स मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि मैं भी आप लोगों के लिए और अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।